Hello student, welcome to Alpha Education. आज हम सीखेंगे Vikas golden grammar book four, मतलब स्टैंडर्ड फोर्थ का चैप्टर थर्ड। फर्स्ट और सेकंड हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, तो आज हम लोग थर्ड चैप्टर देखेंगे। तो पहले इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि इस चैनल का नेक्स्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए अब हम इसका थर्ड चैप्टर देखते हैं। Collective nouns. Collective nouns की डेफिनेशन यहाँ पे दी गई, आप देख सकते हैं। A collective noun is the name given to collection of person, animals और थिंग्स। कि Collective Nouns को क्या बोलेंगे हम लोग, डेफिनेशन क्या होगी इसकी? तो कोई भी कलेक्शन करना, कोई भी ज़्यादा पर्सन हो, ज़्यादा एनिमल्स हो या फिर ज़्यादा ज़्यादा चीज़ वस्तुएं हो, चीज थिंग्स हो, तो उसे हम लोग कलेक्ट एक ठीक करेंगे तो उसे क्या कहेंगे हम लोग, Collective Nouns. जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, a team of players, person इतने ज़्यादा है और वो भी टीम में है। फिर अ शोल ऑफ फिश, की बहुत सारी फिश है, एक फिश नहीं है। अ क्लस्टर ऑफ स्टार्स, तो यहाँ पे स्टार्स भी है। पर फिर लर्न these Collective Nouns, अ एक देख सकते हैं आप लोग, ये सारी जो एक्सरसाइज जो आपको लर्न करने के लिए दी गई है उसी से मिलके यहाँ पे एक नीचे एक्सरसाइज बनाई गई है। तो पहले हम लोग एक्सरसाइज ही देखेंगे। एक्सरसाइज में मैच the following, तो मैच करनी ए और बी में। तो फोटोज़ है, तो फोटोज़ किस में आएंगे, एल्बम्स। यहाँ पे ऑलरेडी आपको करके दिया गया है और मैंने भी यहाँ पे सारा कंप्लीट फिलअप करके ही रखा है। तो ये देखिए, एन एल्बम ऑफ फोटोग्राफ्स हो गए। फिर जज, जजेस है, तो यहाँ पे आप देख सकें ये रहा सेकंड पिक्चर, अ पैनल ऑफ जजेस। तो यहाँ पे आपको क्या ढूंढना है, पैनल। तो ये रहा पैनल और मैंने इसके साथ इसे ज्वाइंट करके भी रखा है, आप देख सकते हैं। स्टार्स, स्टार्स कहाँ पे है आप ढूंढ सकते हैं, ये रहा स्टार्स। तो उसे क्या कहेंगे, अ क्लस्टर ऑफ स्टार्स। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, क्लस्टर का स्पेलिंग ढूंढना है। तो ये रहा क्लस्टर, तो मैंने स्टार को क्लस्टर के साथ ज्वाइन करके रखा है। पपीज़, पपीज़ होते हैं तो पपीज़ को हम किसके साथ ज्वाइन करेंगे, लीटर के साथ। फिर दूसरा भी दिया गया है मैच करने के लिए, वॉल्स। तो वॉल से वो हम किसके साथ ज्वाइन करेंगे, आप लोग बताइए, इसमें से ढूंढिए वॉल्स कहाँ पे है, हम लोग उसको किसके साथ ज्वाइन करेंगे। तो वॉल्स है उसको हम लोग पैक के साथ ज्वाइन करेंगे। फिर पर्ल्स है, तो पर्ल्स को उसको हम लोग स्ट्रिंग के साथ ज्वाइन करेंगे। फिश है तो फिश को शोल के साथ, एंड शिप है तो शिप को फ्लीट के साथ। तो इस चैनल का नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए पहले इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि इस चैनल का नेक्स्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सकें।